Tahir Gora के शो Bilatakalluf में मैं Haleema Sadia आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आप TAG TV के YouTube Channel को सब्सक्राइब कीजिए और डोनेट के बटन को क्लिक करके हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। आज के शो में सबसे बड़ी खबर इंडिया कनाडा ताल्लुकात में मजीद बिगाड़ के हवाले से है। भारत ने अपने छह टॉप डिप्लोमेट्स को वापस बुला लिया, जबकि कनाडा का कहना है कि उन्होंने भारतीय डिप्लोमेट्स को पर्सोना नॉन ग्राटा करार दिया था। तो चलिए हम आज की बातचीत का आगाज करते हैं भारत कनाडा के मजीद बिगड़ते हुए रिश्तों के हवाले से। 14 अक्टूबर को भारत की तरफ से अपने छह टॉप डिप्लोमेट्स को वापस बुलाने की खबर पहले सामने आई, फिर कनाडा का एक बयान आया कि हम भारत के छह टॉप डिप्लोमेट्स को एक्सपेल कर रहे हैं। तो ताहिर साहब, असल कहानी क्या है?
देखिए, असल कहानी का तो बाद में पता चलेगा कि किसने अपने डिप्लोमेट्स खुद निकाले या किसने एक्सपेल किए। लेकिन असल कहानी इन दोनों से बड़ी ये है कि तल्लुकात जो बहुत ख़राब थे पिछले साल सितंबर में जब प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने एक बम शेल अनाउंसमेंट की थी कैनेडियन पार्लियामेंट के अंदर कि हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल के पीछे भारतीय हुकूमत का रोल है। ये उसी तरह की बमशेल खबर है जो ऑलमोस्ट एक साल बाद दोबारा हम देख रहे हैं और ये बड़ी अजीब व गरीब खबर है क्योंकि इस खबर के हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि भारतीय डिप्लोमेट्स जो हैं वो कुछ यहाँ क्राइम्स में यानी कैनेडियंस के ख़िलाफ़ क्राइम्स में मुलव्वस थे। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है मेरे लिए इस सारे सिनेरियो में, अभी कुछ महीने पहले कनाडा की आरसीएमपी ने तीन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स यानी भारतीय बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स को निज्जर के कत्ल के सिलसिले में पकड़ा था। अभी तक हमें कुछ पता नहीं कि उस की तहकीकात किस तरफ जा रही हैं। और फिर ये कि अब ये इस तरह की बमशेल खबर आई है, तो इस खबर ने ना सिर्फ ये है कि कनाडा भारत के रिश्तों को हिला दिया है जो पहले ही हिले हुए थे, बल्कि उससे जो इंडो कैनेडियन कम्युनिटी है, जो यहाँ पे डेढ़ से दो मिलियन लोग बसते हैं, वो भी हिल गए हैं क्योंकि दोनों देशों से प्यार करते हैं, दोनों डेमोक्रेसीज हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत ही अफसोसनाक और इंडो कैनेडियंस के लिए प्रिसाइजली एक बड़ी ही सैड खबर है और इसको हम थैंक्स गिविंग डे के दिन के मौका पर सुन रहे हैं। और जो आपका बुनियादी सवाल था कि क्या डिप्लोमेट्स भारत ने खुद वापस किए थे, क्या कनाडा ने निकाले हैं, अब ये देखिए ये मज़ीद सिलसिला आगे बढ़ेगा। पिछले साल भी ऐसा हुआ था। अब यहाँ पे जिस तरह टॉप डिप्लोमेट्स को भारत ने निकाला है या कनाडा ने उनको एक्सपेल किया है तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पर कोई टॉप डिप्लोमेट्स नहीं रहेगा। इतनी बड़ी कम्युनिटी है भारतीय नजाद डायस्पोरा की तो कैसे निज़ाम चलेगा? तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत बुरी खबर है और काफ़ी दचका देने वाली खबर है।
चलिए, अभी आपने जैसा कि कहा वैसा ही आज आरसीएमपी ने एक प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि इंडिया के डिप्लोमेट्स कनाडा में साउथ एशियन गैंग्स के जराइम में भी इन्वॉल्व थे। आप इस बम शेल खबर को कैसे देखते हैं?
ये वाकई बड़ी अजीब व गरीब खबर है। आरसीएमपी की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आज ही हुई जिसमें उन्होंने कहा कि भारतीय हुकूमत हमारे साथ तआवुन नहीं करती। फिर उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ के जो गैंग्स हैं, जो साउथ एशियन बैकग्राउंड के गैंग्स हैं, उनमें भी भारतीय हुकूमत के जो डिप्लोमेट्स हैं उनका, उनकी इन्वॉल्वमेंट है। तो अब आरसीएमपी की उस खबर को सुनने के बाद मैंने भी सोचा और मैं सिटी टीवी पे एक न्यूज़ टॉक भी आज ही देख रहा था जिसमें एक प्रोफेसर साहिबा कह रही थी कि ये उनके लिए भी हैरत है क्योंकि आरसीएमपी ने कोई सबूत नहीं दिए या कोई एविडेंसेस नहीं दिए या कम से कम कोई लिंक नहीं बताए, एक स्वीपिंग सी स्टेटमेंट लगती है। तो ये वाकई बड़ी आ, मुश्किल बात है हज़म करना कि इंडियन डिप्लोमेट्स अपने देश के हवाले से अगर कुछ यहाँ पे लॉबिंग कर रहे थे, जो कि हर देश के डिप्लोमेट्स करते हैं, लेकिन क्या वो यहाँ के जो गैंग्स हैं उनके साथ वो कर रहे थे, आ, अपना काम कर रहे थे उनके साथ मिलके?
ये तो इंटरफेरेंस हो गया,
अच्छा नहीं, फिर फिर मसला ये है कि ये बात तो एक्चुअली इंडिया कहता चला आया है कि जो हमारे क्रिमिनल गैंग्स हैं उसको आप कैनेडियन यानी कनाडा वाले उनको एकोमोडेट करते हैं और उनको संभाले हुए हैं, और वो इंडिया कह रहा है मुसलसल कि जनाब आप जो ये कार्रवाइयाँ कर रहे हैं इसके नतीजा में आपके देश में प्रॉब्लम्स आएगी। अब वही बात जो इंडिया कनाडा से कह रहा था, अब उल्टा कनाडा इंडिया से कह रहा है। तो देखिए बात यह है कि यहाँ कनाडा में जो इस वक्त वाकई साउथ एशियन गैंग्स भी हैं, दूसरे देशों के गैंग्स भी हैं, अगर वो सब के सब यहाँ पे काम कर रहे हैं और कैनेडियन सरकार इतनी ही हम कैनेडियंस को महफूज रखने में कासिर है, यानी वो हमको महफूज नहीं रख सकती, नाकाम है, तो ये हम कैनेडियंस का मसला है।
नाकाम है।
ये हम कैनेडियंस को पूछना चाहिए कि भाई आप फिर इतने ही नाअहल हो, हमारे billions and billions dollar Canada की लॉ इन्फोर्समेंट की एजेंसियां पर खर्च हो रहे हैं, तो फिर वो क्या बाहर की जो हुकूमतें हैं उनको रोक नहीं पाती? यहाँ चाइना के हवाले से ख़बरें अक्सर आती हैं कि चाइना के जो फॉरेन पुलिस स्टेशंस हैं, जो एक ख़ास कहा जाता है कोट अन कोट, वो कनाडा में भी काम कर रहे हैं। अच्छा, उसमें कोई कैनेडियन सरकार का इतना हल्ला गुल्ला सामने नहीं आता।
भारतीय कम्युनिटी भी सोचती है, मैं भी एक जर्नलिस्ट होने के नाते सोचता हूँ कि आफ्टर ऑल कैनेडियन सरकार और जस्टिन ट्रूडो की सरकार, ज़ाहिर है जस्टिन ट्रूडो जिस तरह चाहेंगे उसी तरह लॉ इन्फोर्समेंट अपना नैरेटिव बनाएँगे, मगर लॉ इन्फोर्समेंट का जो नैरेटिव है वो अनफॉर्चुनेटली बहुत हमें शेडी सा नज़र आता है, कोई इतना सॉलिड नज़र नहीं आता, उसके पीछे लगता है कि पॉलिटिकल मोटिव ज़्यादा हैं जो साफ महसूस हो रहा है।
चलिए अब इस तमाम सूरत हाल में, क्योंकि हम पिछले कुछ सालों से ये बात बहुत नोटिस कर रहे हैं कि इंडिया और कनाडा के ताल्लुकात बहुत स्ट्रेनियस हैं, तो क्या आपको ये ताल्लुकात बेहतर होते नज़र आते हैं?
हाँ, देखिए, मैंने एक आह सी भरी, दुख होता है, दोनों डेमोक्रेसीज हैं। कनाडा हमारा देश है, मतलब मैं ज़ाती तौर पर मुझे कनाडा से बेपनाह प्यार है, भारत हमारी सिविलाइजेशन है, मुझे वो भी अच्छी लगती है, दोनों डेमोक्रेसीज हैं। और ये जो इनके रिश्ते ख़राब हम होते देख रहे हैं मुसलसल कई सालों से, और ख़ास तौर पर जब से प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो आए हैं, तो उसमें पॉलिटिकल मोटिव्स भी नज़र आते हैं और दुख होता है, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि कनाडा के चाइना के साथ इतने खौफनाक हुए मामलात पिछले दिनों, जैसे वो चाइना की वो सीएफओ थी इसकी हुआवेई जो उनकी कंपनी है, मैं अगर ठीक से नाम ले रहा हूँ, तो उनको कनाडा ने हाउस अरेस्ट किया हुआ था अमेरिका के कहने पे। तो फिर अमरीका, फिर सॉरी चीनियों ने हमारे दो डिप्लोमेट्स को, डिप्लोमेट्स नहीं माफ़ी चाहता हूँ, हमारे दो शहरियों को पकड़ लिया, उन पर इल्ज़ाम लगाया कि ये जासूस हैं और हत्ता कि उनको फांसी की सज़ा दे दी। और फिर वो जैसे माफिया का खेल होता है ना कि एक जहाज़ इस सी एफ ओ जो थी चाइनीज़ हाई प्रोफाइल मिस मैंग, उसको लेके गया और उसी वक्त एक जहाज़ कनाडा का उन दो कैनेडियंस को लेकर आया जो जिनको फांसी की सज़ा हो गई थी। तो इतने बुरे ताल्लुकात के बावजूद ऐसा नहीं हुआ कि कनाडा और चाइना ने एक दूसरे के डिप्लोमेट्स को एक्सपेल किया हो या किसी ने अपने डिप्लोमेट्स को वापस बुलाया हो। इतने शदीद बुरे हालात के बावजूद, इतना वो माफिया स्टाइल एक्सचेंज था। और भी इतने मसाइल हैं। अभी रशिया और कनाडा के ताल्लुकात यूक्रेन जंग की वजह से भी काफ़ी ख़राब हैं, इनके डिप्लोमेटिक ताल्लुकात भी ख़राब हैं, मगर इस लेवल की खबर नहीं आई। हालांकि ना चाइना डेमोक्रेसी है ना रशिया डेमोक्रेसी है, लेकिन भारत के साथ ट्रेड भी चल रहा है, कनाडा की इन्वेस्टमेंट भी है, यहाँ पर भारतीय निजात के लोगों के बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर के बिजनेसेस हैं।
और डेढ़ से दो मिलियन लोग बसते हैं। मगर इसके बावजूद क्या वजह है, ये अब सवाल उठता है हम कैनेडियंस के लिए कि ट्रूडो सरकार जो है इतना खौफनाक एनवायरनमेंट बना रही है एक डेमोक्रेसी यानी भारतीय डेमोक्रेसी के ख़िलाफ़। तो आफ्टर ऑल जब हम चाइना के साथ रिलेशनशिप देखते हैं, रशिया के साथ देखते हैं, तो ये वाली नौइयत वहाँ भी नहीं आई जो डेमोक्रेसी भी नहीं है। तो अब तल्लुकात क्या बेहतर होते नज़र आ रहे हैं? अभी तो ख़राब हो रहे हैं, मुसलसल ख़राब हो रहे हैं और इस वाक़ये के बाद और ख़राब होंगे। अभी तो डिप्लोमेट एक्सपेल करने का एक नया सिलसिला शुरू हुआ है और फिर उसके बाद ज़ाहिर है आ, मुझे तो ये ख़दशा है कि कहीं सफारत खानों के काम में ही रखना ना पड़ जाए। और इतनी बड़ी कम्युनिटी है और इन दोनों मुल्कों के बीच इतना बड़ा ट्रेड भी है।
और ये पिछले चंद सालों से मुसलसल ऐसा ही हो रहा है। मेरा ख्याल है ये वन आफ्टर अनदर एक दूसरे को ये थ्रेट का सिलसिला जो कि बहुत ही परेशान कुन है बहुत से लोगों के लिए। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.